नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के अपने यूट्यूब परिवार MRUDHAR CLASSES पर। दोस्तों आज की क्लास रहेगी राजस्थान भूगोल की, राजस्थान का अपवाह तंत्र, जिनमें राजस्थान की प्रमुख नदियों से संबंधित जितने भी प्रश्न बन रहे हैं सारे प्रश्न कवर करने की कोशिश करेंगे। विगत परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न भी देखेंगे दोस्तों, तो आप इस क्लास के अंत तक जुड़े रहें। और ये क्लास इम्पोर्टेंट रहेगी, PTET bstc के लिए इम्पोर्टेंट रहने ही वाली है। इसी के साथ राजस्थान के जो भी एग्ज़ाम राजस्थान में जहाँ पर अपवाह तंत्र लगता है उन सभी के लिए इम्पोर्टेंट क्लास रहेगी। तकरीबन आज 80 से 90 प्रश्न इसी क्लास में कवर करने की कोशिश करेंगे दोस्तों, तो आप इस क्लास के अंत तक जुड़े रहना। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो बात करते हैं दोस्तों अपवाह तंत्र की। तो अपवाह तंत्र होता क्या है? जैसे कि कोई नदी है, मान लो कि ये कोई नदी है, यहाँ पर ये नदी मिली, ये नदी मिली, ये कोई नाला आके मिल गया, ये नदी मिल गई, ये कोई नदी मिल गई। तो जो इनका नदी का जो ये वाला क्षेत्र है, आसपास वाला क्षेत्र, इसे दोस्तों अपवाह क्षेत्र बोलते हैं। बारिश वगैरह होती है उस समय जो पानी वगैरह इकट्ठा होकर के नदी नाले और जो दूसरी नदियां आकर के मुख्य नदी में मिलते हैं उसे ही दोस्तों अपवाह कहते हैं। और जो ये बना हुआ है इसे दोस्तों तंत्र कहते हैं। तो अपवाह इनका जो बहाव क्षेत्र है नदियों का उसे अपवाह कहते हैं, और जो ये बना हुआ है इसे दोस्तों तंत्र कहते हैं। तो इसी प्रकार से अपवाह तंत्र बना है, जो नदियों का जाल है उसे ही दोस्तों अपवाह तंत्र कहते हैं। तो समझ में आ गया होगा कि राजस्थान के जो अपवाह तंत्र है वो अपवाह तंत्र आपको समझ में आया होगा। अब बात करते हैं जो प्रश्न है, किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं परीक्षा में और किस किस प्रकार के प्रश्न भी जो पहले परीक्षाएं हुई हैं उनमें पूछे गए हैं। तो देख लेते हैं। पहला प्रश्न दोस्तों, राजस्थान में सर्वाधिक सतही जल वाली नदी कौन सी है? सर्वाधिक सतही जल वाली नदी कौन सी बताना है। ऑप्शन दिए गए हैं संबल, माही, लूणी या बनास। आपको राइट आंसर बताना है। तो दोस्तों संबल नदी है वो सर्वाधिक सतही जल वाली नदी है और इनका जो सर्वाधिक सतही जल का एरिया है वो है 5203 मिलियन क्यूबिक मीटर है और ये सर्वाधिक सतही जल ग्रहण करने वाली नदी है राजस्थान की। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्न में से कौन सी नदी राजस्थान को सर्वाधिक जल की आपूर्ति करती है? आपको बताना है कि सर्वाधिक राजस्थान में कौन सी नदी जल की आपूर्ति करती है। ये आरएस परीक्षा 2003 में पूछा गया प्रश्न है, आपको बताना है राइट आंसर क्या होगा, संबल, बनास, मही, साबरमती। तो सर्वाधिक जल की आपूर्ति करने वाली दोस्तों संबल नदी है।
सर्वाधिक जल की आपूर्ति करने वाली नदी के साथ ही दोस्तों यह अवनाली का अपरदन सबसे ज़्यादा संबल नदी में होता है और इनकी प्रवाह प्रणाली वृक्षाकार है। ये राजस्थान की बाढ़ क्षेत्र की दृष्टि से सबसे लंबी दोस्तों नदी है। बाढ़ क्षेत्र की दृष्टि से सबसे लंबी नदी है। सतही जल की दृष्टि से राजस्थान की नदियों का सही अवरोही क्रम बताना है कि कौन सा क्रम सही है। तो ऑप्शन दिए गए हैं आपके लिए बनास, संबल, माई, लूणी, बनास, लूणी, संबल, माई, लूणी, संबल, बनास, माई और संबल, बनास, माई और लूणी। तो दोस्तों राइट आंसर क्या होगा? संबल, बनास, माई और लूणी, इनका राइट आंसर चार नंबर हो जाएगा। राजस्थान में सर्वाधिक सतही जल दोस्तों संबल नदी का, इसके बाद में बनास, माई और लूणी नदी का है। संबल नदी का जो सतही जल का एरिया है वो पाँच हज़ार दो सौ तीन मिलियन क्यूबिक मीटर और बनास नदी का वो चार हज़ार उनचालीस मिलियन क्यूब मीटर और माई नदी का है दोस्तों तीन हज़ार एक सौ उनपचास मिलियन क्यूब मीटर और लूनी नदी का दोस्तों चौदह सौ इक्यावन मिलियन क्यूब मीटर। अगला प्रश्न दोस्तों, राजस्थान में सर्वाधिक विस्तृत जल ग्रहण क्षेत्र वाली नदी है। ये मूल्यांकन अधिकारी 2020 में पूछा गया प्रश्न है और इम्पोर्टेंट भी है। राइट आंसर बताना है कि राजस्थान में सर्वाधिक विस्तृत जल ग्रहण क्षेत्र वाली नदी कौन सी है? तो राइट आंसर दोस्तों बनास नदी हो जाएगा। एक विशेष क्षेत्र जहाँ से नदी अपने जल बहाकर लाती है और जल ग्रहण क्षेत्र कहलाता है दोस्तों। राजस्थान में बनास नदी का जल ग्रहण क्षेत्र सर्वाधिक है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों, जल ग्रहण क्षेत्र की दृष्टि से राजस्थान में नदियों का सही अवरोहीकरण बताना है। जल ग्रहण क्षेत्र की दृष्टि से कौन सा राइट होगा दोस्तों? बनास, लूणी, बनास, संबल, माई या बनास, लूणी, संबल, माई या संबल, बनास, माई, लूणी या फिर बनास, संबल, लूणी या माई। राइट आंसर बताना है। तो सबसे पहले दोस्तों बनास, लूणी, संबल और माई इसका राइट आंसर हो जाएगा। बनास नदी का जल ग्रहण क्षेत्र दोस्तों सर्वाधिक है छियालीस हज़ार पाँच सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर है। इसके बाद में दोस्तों लूणी का चौंतीस हज़ार दो सौ पचास वर्ग किलोमीटर है और संबल का है जो कि उनतीस हज़ार एक सौ दस मीटर है। माई नदी का सोलह हज़ार तीस वर्ग मीटर है। अगला प्रश्न दोस्तों आपकी स्क्रीन पर आप इसका जल्दी से आंसर देंगे। या राजस्थान के कुल जल ग्रहण क्षेत्र का लूनी नदी का लगभग कितना प्रतिशत जल ग्रहण क्षेत्र है? लूनी नदी का आपको बताना है। तो लूनी नदी का बीस पॉइंट इक्कीस प्रतिशत है, है जो कि लूनी नदी का जल क्षेत्रफल है जल प्रतिशत में।
तो राजस्थान के कुल ग्रहण क्षेत्र का दोस्तों जो कुल राजस्थान के जल ग्रहण क्षेत्र है वो एक लाख उनसत्तर हज़ार चार सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर है। इनमें से लूणी नदी का जल क्षेत्र है वो चौंतीस हज़ार दो सौ पचास वर्ग किलोमीटर है, अर्थात बीस पॉइंट इक्कीस प्रतिशत है। दोस्तों बनास नदी का जल ग्रहण क्षेत्र है वो छियालीस हज़ार पाँच सौ सत्तर किलोमीटर है, यानी सत्ताईस पॉइंट अड़तालीस प्रतिशत। इसके बाद में लूणी नदी का जल ग्रहण क्षेत्र दोस्तों चौंतीस हज़ार दो सौ पचास किलोमीटर के साथ में बीस पॉइंट इक्कीस प्रतिशत है। इसी के साथ संबल नदी का जल ग्रहण क्षेत्र है उनतीस हज़ार एक सौ दस किलोमीटर के साथ में सत्रह पॉइंट अठारह प्रतिशत। और माही नदी का कम है जल ग्रहण क्षेत्र वो है सोलह हज़ार तीस किलोमीटर, इसके साथ में नौ पॉइंट छियालीस प्रतिशत। अगला प्रश्न दोस्तों, राजस्थान में किस नदी का अपवाह क्षेत्र सबसे बड़ा है? अपवाह क्षेत्र सबसे बड़ा किस नदी का है, यानी अपवाह तंत्र जहाँ पर सब सर्वाधिक नदियाँ नाले वगैरह मिले हुए हैं, वो आपको बताना है। जो आसपास का एरिया है सर्वाधिक नदियाँ वगैरह मिलके जो बनाते हैं वो उसे अपवाह तंत्र कहते हैं। और सर्वाधिक किसका है तो दोस्तों संबल नदी का। ये आरपीएससी थर्ड ग्रेड 2009 में पूछा गया प्रश्न है। संबल नदी का अपवाह तंत्र राजस्थान में सर्वाधिक है। नदियां उनकी सहायक नदियों के बहने के क्षेत्र को अपवाह तंत्र दोस्तों कहते हैं। और जबकि एक विशेष क्षेत्र जहाँ से नदी अपना जल बहाकर लाती है जल ग्रहण क्षेत्र कहलाता है। राजस्थान में संबल नदी का अपवाह क्षेत्र सबसे बड़ा है, जिसमें बनास नदी को संबल नदी की सहायक नदी भी माना गया है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है और इसका जल्दी से आपको आंसर देना है कि अपवाह क्षेत्र के विस्तार की दृष्टि से राजस्थान के नदी तंत्र का सही अवरोही क्रम बताना है। और ये पटवारी मेंस 2016 में प्रश्न पूछा गया था। तो राइट आंसर आपको बताना है कि अपवाह क्षेत्र के विस्तार की दृष्टि से राजस्थान के नदी तंत्र का सही अवरोही क्रम संबल, लूणी, मही, बनास, मही, बनास, लूणी, संबल, या बनास, मही, लूणी, संबल, या लूणी, मही, संबल, बनास, इसमें सही क्रम कौन सा है वो आपको चुनना है। राइट आंसर आपको बताना है। राजस्थान में दोस्तों संबल नदी का अपवाह क्षेत्र सबसे बड़ा है, बहत्तर हज़ार बत्तीस वर्ग किलोमीटर, जिनमें बनास नदी का अपवाह क्षेत्र भी शामिल है क्योंकि बनास संबल की सहायक नदी है। और इसके बाद लूणी का चौंतीस हज़ार आठ सौ छियासठ वर्ग किलोमीटर, बनास नदी का तैंतीस हज़ार सात सौ साठ मीटर और माही नदी का सोलह हज़ार पाँच सौ इक्यावन मीटर है। तो इसमें दोस्तों केवल संबल नदी का अपवाह क्षेत्र सर्वाधिक है। इसी प्रकार बनास नदी को संबल की सहायक नदी मानने या अलग मानने के कंफ्यूजन के कारण ये इस प्रश्न को दोस्तों डिलीट किया गया था। पटवारी मेंस 2016 में पूछा गया प्रश्न था और ये प्रश्न डिलीट हुआ था, क्योंकि इसमें जो ऑप्शन बनास का नहीं दिया होता न तो ये प्रश्न सही हो जाता, लेकिन इन्होंने बनास का ऑप्शन दे दिया संबल के साथ में। या तो संबल नहीं आएगी या फिर बनास नहीं आएगी तो ये प्रश्न सही हो सकता था, लेकिन इस प्रश्न को डिलीट माना है। अगला प्रश्न है दोस्तों आपके लिए, राजस्थान के नदियों के कुल अपवाह क्षेत्र में से लूनी नदी का कितना प्रतिशत अपवाह क्षेत्र है? तो लूनी नदी का अपवाह क्षेत्र इसमें पूछ रहे हैं कि नदियों के कुल अपवाह क्षेत्र में लूनी नदी का कितना प्रतिशत है। अपवाह क्षेत्र में तो दस पॉइंट चालीस प्रतिशत है। अगला प्रश्न, जिसका अपवाह क्षेत्र सर्वाधिक है वो आपको बताना है, जवाई, साबरमती, सुकड़ी तथा खारी या बनास। तो अपवाह क्षेत्र सर्वाधिक है वो बनास नदी का है दोस्तों, इन सभी नदियों में। बाकी जो ये नदियां हैं वह सारी की सारी नदियां जो कि सहायक नदियां, इसमें साबरमती को छोड़ के सभी जो कि सहायक नदियां हैं। अगला प्रश्न दोस्तों आपके स्क्रीन पर आने वाला है, संबल नदी का जो अपवाह क्षेत्र है वो बहत्तर हज़ार तीस वर्ग किलोमीटर है और लूनी नदी का अपवाह क्षेत्र है वो चौंतीस हज़ार आठ सौ सासठ वर्ग किलोमीटर है। बनास नदी का अपवाह क्षेत्र तैंतीस हज़ार सात सौ साठ वर्ग किलोमीटर है। माही नदी का अपवाह क्षेत्र इकसठ हज़ार पाँच सौ इक्यावन वर्ग किलोमीटर है और सुकड़ी तथा खारी नदियों का अपवाह क्षेत्र है वो है बाईस हज़ार छः सौ बहत्तर वर्ग किलोमीटर। जवाई नदी का अपवाह क्षेत्र आठ हज़ार आठ सौ छियासी किलोमीटर है और साबरमती का तीन हज़ार दो सौ इक्यासी वर्ग किलोमीटर यानी एक प्रतिशत। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, जल्दी से इसका राइट आंसर आप दीजिए। राजस्थान में कौन सी नदी का सर्वाधिक नदी या बेसिन क्षेत्र है वो आपको बताना है। कि राजस्थान में कौन सी नदी का सर्वाधिक नदी बेसिन क्षेत्र है, तो वो है दोस्तों लूनी नदी का। अगला प्रश्न दोस्तों आपके स्क्रीन पर, राज्य में राजस्थान राज्य में पूर्णतः बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? ये प्रश्न काफ़ी बार परीक्षा में पूछा गया है, हर बार आता ही है और आर एस उन्नीस सौ बानवे में पूछा गया प्रश्न है। इसका राइट आंसर सभी को आता ही है दोस्तों, संबल नदी है, पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली सर्वाधिक लंबी नदी, जो कि नौ सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। और अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान राज्य में भू क्षेत्र की लंबाई की दृष्टि से नदियों का सही अवरोही क्रम आपको बताना है।
तो इसमें दोस्तों क्या बताना है आपको, अवरोही क्रम बताना। अवरोही क्रम बताएंगे तो कांतली नदी 100 किलोमीटर है, उसके बाद में संबल नदी, उसके बाद में लूनी और उसके बाद में बनास। तो ये राइट आंसर होगा क्योंकि इसमें राजस्थान में पूछा है तो राजस्थान में सर्वाधिक जो कम से लेकर के सर्वाधिक तक पूछा है। बनास नदी सर्वाधिक लंबी है 512 किलोमीटर, लूनी नदी 330 किलोमीटर और संबल नदी राजस्थान में 312 किलोमीटर है और कांतली नदी 100 किलोमीटर। तो इसके अनुसार राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, राजस्थान की सबसे लंबी नदी कौन सी है वो आपको बताना है। लंबी नदी पूछे राजस्थान की सबसे लंबी तो वो है दोस्तों बनास नदी, संबल नदी। और अगर पूर्णतः राजस्थान में बहाव की दृष्टि से सबसे लंबी नदी पूछे तो वो है दोस्तों बनास नदी। तो सब राजस्थान की सबसे लंबी नदी संबल है जिसका जो एरिया है वह एक हज़ार इक्यावन किलोमीटर है, जबकि पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी बनास नदी है जिनका एरिया है 512 किलोमीटर। अगला प्रश्न दोस्तों, आंतरिक प्रवाह की दृष्टि से छोटी नदी कौन सी वो आपको बताना है। आंतरिक प्रवाह की दृष्टि से कांकनी, कांतली, मेथा या रूपारेल। तो कांकनी नदी राइट आंसर हो जाएगा। 17 किलोमीटर ही है दोस्तों इसकी जो लंबाई वो है और ये जैसलमेर में स्थित है। कांकनी कांकनी है ये जैसलमेर में बहने वाली आंतरिक जल प्रवाह की सबसे छोटी 17 किलोमीटर नदी और आंतरिक प्रवाह की दृष्टि से इसका सबसे लंबी नदी है। आंतरिक प्रवाह की दृष्टि से सबसे लंबी नदी दोस्तों घग्गर नदी है जिसका क्षेत्र है वो है चार सौ पैंसठ किलोमीटर। अब दोस्तों राजस्थान की नदियां और उनकी लंबाई देख लेते हैं एक बार। संबल नदी की जो लंबाई है वो दोस्तों कुल लंबाई है एक हज़ार इक्यावन किलोमीटर और कहीं कहीं पे नौ सौ पैंसठ किलोमीटर भी बताता है। राजस्थान में कितनी बताते हैं तो राजस्थान में 222 बताते हैं। हर किताब की अलग अलग लंबाई वगैरह है तो वो अलग अलग बहाव क्षेत्र के हिसाब से। माही नदी की कुल लंबाई है वो है पाँच सौ छिहत्तर किलोमीटर और राजस्थान में एक सौ इकहत्तर किलोमीटर बहती है। बनास नदी जो कि राजस्थान में बहती है 512 किलोमीटर है और सर्वाधिक राजस्थान की जो लंबी नदी है इन्हीं को ही मानते हैं क्योंकि पूर्णतः राजस्थान में ही बहती है। लूणी नदी जिनकी लंबाई है चार सौ पंचानवे किलोमीटर और राजस्थान में वो 330 किलोमीटर बहती है। घग्गर नदी राजस्थान में बहती है चार सौ पैंसठ किलोमीटर लंबाई राजस्थान में बहती है चार सौ पैंसठ किलोमीटर। साबरमती की लंबाई 416 किलोमीटर है जबकि राजस्थान में 45 किलोमीटर बहती है। पश्चिमी बनास जो कि राजस्थान में ही बहती है 260 किलोमीटर लंबाई है और 260 किलोमीटर ये बहती है।
काली सिंध नली नदी है जो कि दो सौ अठहत्तर किलोमीटर राजस्थान कुल लंबाई है, इसी के साथ में 145 किलोमीटर राजस्थान में बहती है। बाणगंगा की लंबाई कहीं कहीं पे 280 से है तो कहीं पे तीन सौ अस्सी, दो सौ चालीस है तो कहीं पे 380 है। और ये पूर्णतः राजस्थान में बहती है बाणगंगा, क्योंकि ये लुप्त हो चुकी है अभी, इसलिए जो नदी का जो बहाव क्षेत्र है वो बाढ़ वगैरह आने की वजह से जो कम हो गया, इसी वजह से जो लंबाई है उसमें चेंजेज हुए हैं। बेड़स नदी एक सौ सत्तावन किलोमीटर और ये पूर्णतः राजस्थान में बहती। कांतली नदी भी राजस्थान में बहती, 100 किलोमीटर लंबाई है और 100 किलोमीटर बहती है। कांकनी नदी कहीं पर तो बताता है 17 किलोमीटर और कहीं पे 27 किलोमीटर, तो इसमें भी मतभेद है। लेकिन इसमें क्या है कि जो 17 किलोमीटर बताते हैं वो भुज झील में गिरती है, उसके बाद में और इसका अपवाह क्षेत्र है, तो इस वजह से ज़्यादा जो बारिश वगैरह होती है उस समय इसका पानी है जो कि पाकिस्तान तक भी चला जाता है, इस वजह से कांकनी नदी की लंबाई में चेंजेज होता रहता है। तो 17 किलोमीटर और कहीं कहीं पे 27। अगला प्रश्न आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा कि कच्छ की खाड़ी में गिरने वाली नदियों का सही युग्म बताना है। लूणी साबरमती, लूणी पश्चिमी बनास, लूणी मई या साबरमती बई। मई आपको राइट आंसर बताना है कि कच्छ की खाड़ी में कौन कौन सी नदियाँ गिरती है। तो लूणी तो गिरती है, तो राइट आंसर लूणी तो हो गई, इसमें मई नदी नहीं होगा। लूणी और पश्चिमी बनास राइट आंसर है। लूणी और पश्चिमी बनास दोनों ही अरब सागर अपवाह तंत्र में दो भागों में बांटा गया है। एक तो कच्छ की खाड़ी में गिरने वाली जिनमें लूणी और पश्चिमी बनास, और खंबात की खाड़ी में गिरने वाली नदियों में साबरमती और मई है। तो ये आपको ध्यान में रखना, ये प्रश्न काफ़ी बार गड़बड़ा जाता है तो इसका ध्यान आप रख सकते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, आदि खारी और आदि मीठी कौन सी नदी? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, काफ़ी बार परीक्षा में पूछा गया है। तो ये दोस्तों है लूणी नदी आदि खारी और आदि मीठी के नाम से, क्योंकि अजमेर के नागपाड़ से ये नदी निकलती है और बालोतरा बाड़मेर तक आती, तब तक तो पानी मीठा रहता है। इसके बाद में बालोतरा की जो केमिकल वगैरह फैक्ट्रियाँ वगैरह लगी हुई है कपड़े की, तो उनका जो पानी है वो कास्टिक वगैरह के पानी, जो केमिकल वाला पानी है वो छोड़ दिया जाता है लूणी नदी में। इस वजह से इससे आगे आगे जो नदी है वो खारी हो जाती है और इससे पहले वाली जो नदी वो मीठी, इसी वजह से इसका नाम है आधी खारी और आधी मीठी। राइट आंसर लूणी नदी है। और इसे दोस्तों मरुस्थल की गंगा के नाम से भी जाना जाता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न दोस्तों, कालिदास ने किस नदी को अंतसलीला कहा है? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, काफ़ी बार विगत परीक्षा में पूछा गया है, आपको ध्यान में रखना, बिल्कुल प्रश्न ये आ सकता है। पीटीटी वालों आपको तो ध्यान में रखना है कि ये प्रश्न आएगा हंड्रेड परसेंट। इसका नाम है लूणी नदी। लूणी नदी को कालिदास ने अंतसलीला कहा है।
लूनी नदी के दोस्तों अन्य नाम भी आप एक बार देख लेना, लवणवती, सागरमती, रेल नाडा या जालोर में कहते हैं, मीठी खारी नदी, मरुस्थल की गंगा, पश्चिमी राजस्थान की सबसे लंबी नदी, ये ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न दोस्तों, सरदार संबंध परियोजना किस नदी से संबंधित है, ये बताना आपको कि सरदार संबंध जो परियोजना किस नदी पर है, तो ये लूनी नदी पर है दोस्तों। सरदार संबंध लूनी नदी से संबंधित है, जबकि सरदार संबंध झील है दोस्तों जोधपुर में, तो इसमें लूनी की सहायक नदी दोस्तों सुगड़ी फैस्टे नदी आकर के गिरती है, ये ध्यान में रखना है। सरदार संबंध झील जोधपुर में है और सरदार संबंध परियोजना है वो है दोस्तों लूनी नदी पर। अगला प्रश्न दोस्तों, चंद्रभागा एवं कोठारी नदी किस अपवाह तंत्र का भाग है, आपको बताना है। कोठारी नदी और चंद्रभागा ये दोनों किसकी ओर बहती हुई नदियां हैं, कौन से भाग है अपवाह तंत्र? खंबात की खाड़ी में गिरती है, आंतरिक अपवाह तंत्र है, या फिर कच्छ की खाड़ी में गिरती है, या बंगाल की खाड़ी में, आपको राइट आंसर बताना है। तो ये बंगाल की खाड़ी की अपवाह तंत्र से संबंधित है चंद्रभागा और कोठारी नदियाँ दोनों ही। ये दोस्तों कोठारी नदी ये बनास की सहायक नदियाँ और ये आगे चल करके दोस्तों संबल में मिल जाती है और संबल यमुना में मिल करके बंगाल की खाड़ी में गिरती है, इसलिए बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र राइट आंसर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अपवाह बेसिनों का उत्तर से दक्षिण सही क्रम आपको बताना है कि कौन सा क्रम सही है। उत्तर से दक्षिण सही क्रम बताना है। साबी बाणगंगा बेड़स सोम, या बाणगंगा साबी बेड़स सोम, या साबी बेड़स सोम, या बनास, या बनास पश्चिम बनास सोम या बेड़स। तो राइट आंसर होगा साबी बाणगंगा बेड़स और सोम, इसका राइट आंसर हो जाएगा क्रम के अनुसार। अगला प्रश्न दोस्तों, उत्तर दिशा में साबी। अगला प्रश्न दोस्तों, राजस्थान की एकमात्र नदी जो अंतर्राज्यीय सीमा बनाती है वो बताना है। अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाली नदी कौन सी है दोस्तों? वह है दोस्तों संबल नदी। मध्य प्रदेश और राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा बनाती है और ये उत्तर प्रदेश के साथ में भी बनाती है। तो राजस्थान के सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर जिला के मध्य प्रदेश के साथ चंबल नदी द्वारा अंतर्राज्यीय सीमा बनाती है। और ये कितनी सीमा बनाती है दोस्तों? विश्व की एकमात्र नदी है जो 100 किलोमीटर के दायरे में तीन बांध गांधी सागर, गांधी सागर, राणा प्रताप सागर और जवाहर सागर बनाए गए हैं और तीनों पर ही जल विद्युत उत्पादन किया जाता है।
राजस्थान में कौन सी नदी का बेसिन क्षेत्र उत्खात स्थलाकृत के स्थलाकृति के लिए प्रसिद्ध है, वो आपको बताना है कि कौन सी नदी है जिनका बेसिन क्षेत्र वो उत्खात स्थलाकृति के लिए प्रसिद्ध है। उत्खलात मतलब कि उबड़ खाबड़ गड्ढे वगैरह हो गए, तो ऐसी कौन सी नदी है, वो है दोस्तों संबल नदी। क्योंकि जो बागड़ और खादर है वो ज़्यादातर धौलपुर और भरतपुर ज़िलों में हैं, वो किसकी वजह से, संबल नदी की वजह से, तो अपवाह क्षेत्र की वजह से गड्ढे पड़ गए बड़े बड़े। तो यहाँ पर जो बागर और खादर है इसकी वजह से यहाँ पर डाकुओं को शरण मिली है, यानी डाकू वगैरह वो धौलपुर वाले क्षेत्र और करौली वाले क्षेत्र में ज़्यादा पनप रहे हैं इस संबल क्षेत्र में। अगला प्रश्न दोस्तों, राजस्थान राज्य की किस प्रशासनिक संभाग का अपवाह तंत्र अरब सागर की ओर बंगाल की खाड़ी में मिलने वाली नदियों का अंश है, आपको बताना। ये पटवार 2008 में पूछा गया प्रश्न है। राजस्थान राज्य की किस प्रशासनिक संभाग का अपवाह तंत्र अरब सागर की बंगाल की खाड़ी में मिलने वाली नदियों का अंश है? अजमेर, जोधपुर, कोटा या उदयपुर। राइट आंसर क्या होगा, आपको राइट आंसर बताना है। तो अजमेर राइट आंसर होगा। अजमेर संभाग से निकलने वाली लूनी और उसकी सहायक नदियां अरब सागर में गिरती हैं तथा बनास और उसकी सहायक नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो ये आपको राइट आंसर मिल गया। अगला प्रश्न दोस्तों, राजस्थान का सबसे बड़ा अपवाह क्षेत्र या अपवाह तंत्र कौन सा है, वो आपको बताना। अरब सागर अपवाह तंत्र, बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र या आंतरिक प्रवाह का अपवाह तंत्र कौन सा है, वो आपको बताना है। तो दोस्तों आंतरिक अपवाह तंत्र है वो सर्वाधिक है। राजस्थान कुल अपवाह क्षेत्र का 16% भाग है जो कि अरब सागर में गिरता है और लगभग 24% भाग बंगाल की खाड़ी में गिरता है। और दोस्तों जो शेष है 60% आंतरिक प्रवाह की नदियों का भाग है वो 60% है। तो इन सर्वाधिक आंतरिक जल प्रवाह वाली नदियां ज़्यादा है। बीकानेर संभाग में कितनी नदियां हैं बताना भाई आपको। बीकानेर संभाग में नदियां कितनी हैं, एक, दो, तीन या फिर कोई नहीं। तो दोस्तों एक है घग्गर नदी, राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि गंगानगर जिले में और हनुमानगढ़ में बहती है तो ये बीकानेर संभाग में आएगी। तो सर्वाधिक कम नदियां किस संभाग में है, तो बीकानेर में सर्वाधिक नदियां कहाँ पर है, सर्वाधिक नदियां कहाँ पर है वो कोटा में, और जहाँ पर न्यूनतम नदियां वो है कौन सा संभाग है, बीकानेर। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्न में से कौन सी नदी राजस्थान में बहती है आपको बताना है। लूनी, बनास, संभल, माई। तो बनास नदी है जो कि राजस्थान में बहती है, बाहरी राज्य में नहीं जाती। लूनी जो कि गुजरात में जाती है, प्रवेश करती है। संभल नदी भी मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश से, मध्य प्रदेश से निकलती उत्तर प्रदेश तक जाती है। और मई नदी भी राजस्थान से निकलती, मध्य प्रदेश से निकलती हुई राजस्थान को पार करती हुई गुजरात में जाती है। तो इस वजह से बनास नदी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, नदी उद्गम स्थल में से कौन सा सुमेलित नहीं है वो आपको बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। साबी सेवर साड़िया से निकलती है क्या, कांतली खंडीला की पहाड़ियों से निकलती है, या फिर बाणगंगा खमनोर की पहाड़ियों से निकलती है, या फिर सोम बिस्मेड़ा की पहाड़ियों से निकलती है। तो मेरे हिसाब से जो दोस्तों बाणगंगा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि बाणगंगा है जो कि बैराट से निकलती है, खमनोर की पहाड़ियों से नहीं निकलती है। तो बाणगंगा जयपुर की बैराट की पहाड़ियों से निकलती है, बाकी जो खमनोर की पहाड़ियाँ वो राजसमंद जिले में है, तो वहाँ से बनास नदी निकलती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, तीन नंबर। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्न नदी का उद्गम स्थल में से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है वो आपको बताना है। बनास खमनोर की पहाड़ियाँ, बाणगंगा बैराट की पहाड़ियाँ, कांतली खंडेला की पहाड़ियाँ और कांकनी कुंभलगढ़ की पहाड़ियाँ। तो कांकनी नदी इसमें राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि कांकनी नदी है वो कांकनी नदी जैसलमेर में बहती है, तो ये आंतरिक जल प्रवाह की नदी है और ये कोई पहाड़ी से नहीं निकलती है। तो राइट आंसर कांकनी नदी कुंभलगढ़ में नहीं है, बल्कि कहाँ पर है, जैसलमेर में। अगला प्रश्न दोस्तों, किस नदी का उद्गम सेवर पहाड़ी से है वो आपको बताना है। साबी, कांकनी, मोरेल, सोम। इसमें राइट आंसर आपको बताना है कि कौन सा सही है। तो दोस्तों साबी नदी है जिनका उद्गम सेवर की पहाड़ियों से है। सेवर की पहाड़ियाँ दोस्तों जयपुर में है और जहाँ से साबी नदी का उद्गम होता है। कोटारी नदी का उद्गम स्रोत कौन सा है वो आपको बताना बताना है। बिजराल पहाड़ी, दिवेर की पहाड़ी, गोगुंदा की पहाड़ी या पडरार पहाड़ी। राइट आंसर क्या होगा बताना है भाई। ये कनिष्ठ अनुदेशक 2019 में पूछा गया प्रश्न है। तो दिवेर की पहाड़ियों से कोठारी नदी का उद्गम होता है और कोठारी नदी राजसमंद जिले में दिवेर नामक स्थान से निकलती है, भीलवाड़ा जिले में बनास नदी में मिल जाती है दोस्तों। कौन सी नदी? कोठारी नदी। अगला प्रश्न दोस्तों, राजस्थान की नदियों और उनके उद्गम स्थल एक बार देख लेते हैं।
संबल नदी का उद्गम स्थल दोस्तों जानापाव की पहाड़ियाँ मऊ मध्य प्रदेश में है। मई नदी महंत झील अमरेरू गांव मध्य प्रदेश है और ये धार जिला मध्य प्रदेश का वहाँ से निकलती है। अगला प्रश्न दोस्तों, मई नदी है जो कि खमनोर की पहाड़ियाँ कुंभलगढ़ से निकलती है और लूणी नदी नागपहाड़ अजमेर से निकलती है। पार्वती नदी सरोवर क्षेत्र विंध्याचल पर्वत मध्य प्रदेश से। काली सिंध नदी बागली गांव की पहाड़ियाँ देवास मध्य प्रदेश से। बाणगंगा नदी बैराट की पहाड़ियों से। कोठारी नदी दिवेर की पहाड़ियों से। बेड़स जिसे आयड़ नदी भी बोलते हैं ये गोगुंदा की पहाड़ियों से। मैज नदी जो कि मांडलगढ़ बिजोलिया की पहाड़ियों से निकलती है। घग्गर नदी शिवालिक की पहाड़ियाँ हिमालय से निकलती हैं। खारी नदी बिजराल की पहाड़ियाँ देवगढ़ राजसमंद से। खारी नदी शेरगांव की पहाड़ियाँ सिरोही से। मोरेल नदी सैनपुरा की पहाड़ियाँ बसी जयपुर। कालीसिल सपोटरा की पहाड़ियाँ करौली से। बामणी नदी हरिपुरा की पहाड़ियाँ चित्तौड़गढ़ से दोस्तों। साबरमती नदी पदरड़ा की पहाड़ियाँ कोटड़ा उदयपुर से। पश्चिमी बनास नया सनवारा की पहाड़ियाँ सिरोही से निकलती हैं। सोम नदी बिस्माड़ा की पहाड़ियाँ ऋषभदेव उदयपुर से। जाखम नदी सोटी सादड़ी प्रतापगढ़ से निकलती हैं और जवाई नदी गोरिया गांव की पहाड़ियाँ बाली से निकलती हैं। सागी नदी है जसवंतपुरा की पहाड़ियों से। साबी नदी सेवर की पहाड़ियों से। कांकनी नदी कोटरा गांव जैसलमेर से। कांतली नदी खंडीला की पहाड़ियाँ सीकर से। गंभीरी नदी जावद गांव मध्य प्रदेश से। गंभीरी नदी जो कि दूसरी है वो है लंगारा गांव की पहाड़ियाँ मऊ करौली से। रूपारेल उदयनाथ की पहाड़ियाँ थाना गांजी अलवर से। रूपनगढ़ नदी जो कि सलीमाबाद किशनगढ़ से निकलती है। मेथा जो कि मोहनपुरा की पहाड़ी से निकलती है। तो ये नदियाँ हैं और इनका उद्गम क्षेत्र मैंने आपको एक बार बता दिया। तो दोस्तों नदियाँ और उनके उद्गम स्थल भी देख लिए और एक से लेकर के इकतीस प्रश्न कवर कर दिए हैं और फिर से एक से लेकर अब सैंतालीस प्रश्न और कवर करेंगे। तो आप अंत तक जुड़े रहे और अपने दोस्तों तक शेयर जरूर करें। तो राजस्थान का अंतिम जिला जिससे होकर लूणी नदी कसके रन में गिरती है वो कौन सा है, वो आपको बताना है। बाड़मेर, जालोर, सिरोही या बांसवाड़ा। तो फिलहाल राजस्थान में नए जिले घोषित हुए उन्नीस, जिसमें अब सांचौर को नया जिला घोषित किया गया है। तो जो चेंजेज होगा वो लूणी नदी में होगा कि राजस्थान का अंतिम जिला कौन सा है। तो अब दोस्तों जालोर न होकर के सांचौर होगा, लेकिन इसका राइट आंसर दोस्तों जालोर है।
फिलहाल दोस्तों ज़िले वगैरह बनने में काफ़ी समय लगेगा, तो राजस्थान जीके बदलेगा, लेकिन वो धीरे धीरे बदलेगा, क्योंकि आप मान के चलें कि अपना घर बनाते तो भी बारह महीना या एक साल दो साल लग जाते हैं घर बनाते समय। तो ये तो ज़िला बना रहे हैं, यानी उन्नीस ज़िले एक साथ में नहीं बन पाएंगे, क्योंकि कितना खर्चा बहुत ज़्यादा आता है ज़िले बनाने का, इसलिए धीरे धीरे बनेंगे। अभी तक तहसीलें, पंचायत समितियां वगैरह सारे जो निर्णय लेना वो बाकी है, तो इस वजह से आप अभी तक तैयारी नहीं कर रहे तो कर लेना दोस्तों, इस स्टार्ट कर देना दोस्तों, क्योंकि आपके पीटीटी का एग्ज़ाम 21 मई से स्टार्ट हो रहा है, तो आपको तैयारी में जुड़े रहना है और फालतू चीज़ों पे ध्यान नहीं देना है, क्योंकि समय बिल्कुल कम है। और इस समय में आपके, हाँ ये मैं कह सकता हूँ कि आपके ये प्रश्न आ सकते हैं कि राजस्थान में वर्तमान में कितने ज़िलों की घोषणा हुई है या कितने संभागों की घोषणा हुई, या फिर किस समिति की या किस कमेटी के आधार पर ये ज़िले बनाए गए हैं, ऐसे प्रश्न आएंगे तो वो मैं आपको अलग से वीडियो बना करके बता दूंगा कि ये, ये प्रश्न करंट जीके से संबंधित आ सकते हैं। बाकी जो प्रश्न है वो पुराने भूगोल वगैरह वो सेम ही रहेगा आपके पीटीटी के एग्ज़ाम तक, इसके आगे बदलेगा तो वो देख लेंगे। तो इसमें लूणी नदी दोस्तों अजमेर के नागपाड़ से निकल करके जोधपुर, पाली, बाड़मेर और जालोर से होकर के अपना जल कच्छ के रण में गिराती है। ठीक है, अगला प्रश्न दोस्तों, बाड़मेर के बालोतरा से पहले लूणी नदी में उसकी कौन सी सहायक नदियां मिलती है वो आपको बताना है। जवाई, सुकड़ी थर्ड या सुगड़ी या फिर सांगी। तो बालोतरा से पहले नदी है वो सुगड़ी मिलती है, सुगड़ी या सुगड़ी सेकंड नदी पाली के देसूरी गांव से निकल कर बाड़मेर के समदड़ी गांव में लूनी नदी में मिलती है। राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, सरदार समंद झील में लूनी नदी की कौन सी सहायक नदी आकर के गिरती है वो आपको बताना है। सरदार समंद में दोस्तों सुगड़ी फर्स्ट आकर के गिरती है। सरदार समंद दोस्तों झील है वो पाली जिले में है और जिसमें अरावली से निकलने वाली सुकड़ी नदी आकर के गिरती है। अजमेर के जवाजा से निकलने वाली लूनी की सहायक नदी कौन सी वो आपको बताना है। ये प्रश्न काफ़ी बार आते हैं, आपको ध्यान में रखना है और ये पूरा आप सेशन देख लेते हैं तो आपके एक भी प्रश्न नदियों से संबंधित गलत नहीं होगा। तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, लीलड़ी नदी। अजमेर में जाजवा से निकलने वाली लूनी की सहायक नदी है लीलड़ी और ये सबसे पहले लूनी नदी में आकर के मिलती है। लूनी नदी की कौन सी सहायक नदी उद्गम सिरोही जिले से होता है वो कौन सी है? जवाई, खारी, मिठड़ी या बांडी कौन सी है? तो खारी नदी है जो कि इसका उद्गम सिरोही के शहर गांव से होता है और आगे ये जालोर के सायला गांव में आकर जवाई नदी में मिलती है और जवाई कहाँ पे? लूनी में मिलती है।
अगला प्रश्न दोस्तों, जालौर में बहने वाली सुकड़ी थर्ड नदी लूणी नदी की कौन सी सहायक नदी है मिलकर बनाती है? तो सुकड़ी सेकंड और मीठड़ी, लीलड़ी और मीठड़ी, खारी और सांगी। तो राइट आंसर बताना है क्या होगा राइट। तो जवाई और खारी मिलकर बनती है। अगला प्रश्न दोस्तों, लूणी नदी के बाएं तरफ स्थित नगर या कस्बा है। लूणी नदी के बाएं तरफ नगर या कस्बा कौन सा है? तो बालो बालोतरा, बिलाड़ा, समदड़ी, गुड़ामालानी कौन सा है वो आपको बताना है। तो बिलाड़ा, बिलाड़ा है वो लूणी नदी के किस तरफ है? तो बाएं तरफ है। बिलाड़ा लूणी नदी के बाएं तरफ है, जोधपुर में स्थित है, जबकि बालोतरा, समुद्री और गुड़ामालानी नदी लूणी नदी के दाएं किनारे स्थित है। तो ये आपको बताने हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, लूणी नदी कौन सी सहायक नदी जोधपुर में मिलती है? लूणी की सहायक नदी आपको बतानी। तो जोजड़ी जो कि नागौर के पांडुलू गांव से निकलने वाली जोजड़ी नदी लूणी नदी के दाएं तरफ से मिलती है। लूणी नदी से पाली जिले में मिलने वाली सहायक नदी कौन सी है? तो राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है। लूणी नदी से पाली जिले में मिलने वाली सहायक नदी कौन सी है? तो ये दोस्तों पाली जिले में कौन सी नदी आकर के मिलती है? तो वो है दोस्तों जवाई। अगला प्रश्न दोस्तों, यदि हम लूणी नदी के किनारे उद्गम से अंत तक यात्रा करते हैं तो हम इनकी सहायक नदियों को किस क्रम में पाएंगे आपको बताना। ये वीडियो प्री 2021 में आया हुआ है ग्राम विकास अधिकारी में। तो सबसे पहले दोस्तों गुइया, उसके बाद में बांडी, फिर सुकड़ी और फिर जवाई। राइट आंसर होगा चार नंबर। अगला प्रश्न दोस्तों, लूणी नदी से मिलने वाली सहायक नदी का उद्गम से अंत तक सही क्रम कौन सा वो आपको बताना है। लूणी नदी में मिलने वाली सहायक नदियों का उद्गम से अंत तक सबसे पहले दोस्तों लीलड़ी, फिर सुकड़ी फर्स्ट, फिर सुकड़ी, फिर मीठड़ी, ये मिलती हैं। तो चार नंबर राइट आंसर है। अगला प्रश्न दोस्तों, बांकली बांध लूणी नदी की कौन सी सहायक नदी पर स्थित है? बांकली बांध, सुकड़ी, सुकड़ी फर्स्ट या सुकड़ी सेकंड, जवाई या बांडी। तो बांकली बांध है वो सुकड़ी नदी पर स्थित है।
बांकली बाँध जालोर में है दोस्तों, और जो देसूरी पाली से निकलने वाली सुकड़ी नदी या सुकड़ी सेकंड नदी पर बना हुआ है दोस्तों। पाली शहर कौन सी नदी के किनारे स्थित है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बार बार परीक्षा में आता हुआ है, तो बताना है भाई। पाली शहर दोस्तों बांडी नदी के किनारे स्थित है, बांडी नदी के किनारे। हेमावास बाँध लूनी की कौन सी सहायक नदी पर बना हुआ है? सुकड़ी, बांडी या फिर गुइया या सांगी। तो ये दोस्तों है बांडी नदी पर बना हुआ है हेमावास बाँध। हेमावास पाली जिले में है, बांडी नदी के और खारी नदी के मिलने वाला स्थान पर बनाया गया है। लूनी का उत्तरी क्षेत्र क्या कहलाता है भाई? उत्तरी थली, दरियन, रो या मजा। तो उत्तरी क्षेत्र दोस्तों थली कहलाता है। ये हेडमास्टर 2018 में आया हुआ प्रश्न है। अगला प्रश्न दोस्तों, लूनी नदी के प्रदूषण का प्रमुख स्रोत क्या है? लूनी नदी के प्रदूषण का प्रमुख स्रोत क्या है बताइए भाई। तो रंगाई सफाई उद्योग, ग्वारगम उद्योग, इंजीनियरिंग का उद्योग या हैंडीक्राफ्ट उद्योग। तो दोस्तों रंगाई सफाई वाला उद्योग है वो बालोतरा में ज़्यादातर होता है, इसी के कारण लूनी नदी में गंदगी ज़्यादा है, तो इस वजह से लूनी नदी में पानी जो कि खारा हो जाता है। लूनी नदी की कौन सी सहायक नदी सबसे ज़्यादा प्रदूषित है वो बताना। लीलड़ी, बांडी, जवई या सांगी। तो बांडी नदी सर्वाधिक है। पाली शहर में अत्यधिक रंगाई सफाई के उद्योग होने के कारण बांडी नदी में सबसे ज़्यादा प्रदूषित होती है। तो बांडी नदी को रासायनिक नदी भी कहते हैं दोस्तों, क्योंकि सर्वाधिक रसायन छोड़े जाते हैं, इस वजह से पानी खारा हो जाता है। लूनी नदी की निम्न सहायक नदियों में से अरावली पर्वतमाला से नई निकलने वाली नदी कौन सी है वो बताना है। अरावली पर्वतमाला से जोजड़ी नहीं निकलती है। जोजड़ी का स्थल है दोस्तों नागौर जिले के पांडुलू गांव की पहाड़ियों से निकलती है और जोधपुर में लूनी नदी में मिलती है। और ये लूनी नदी की एकमात्र सहायक नदी जो दाएं ओर से मिलने वाली है और इसका उद्गम अरावली की पहाड़ियों से नहीं है, जबकि लूनी की अन्य सभी जो सहायक नदियां वो अरावली पहाड़ियों से निकलती है। अगला प्रश्न है, पाली और सिरोही जिलों की सीमा कौन सी नदी बनाती है वो आपको बताना है। सही, सुकड़ी, जवाई या सांगी। तो जालोर पाली की जो सीमा बनाने वाली नदी वो जवाई है। जवाई नदी गोरिया गांव पाली से निकलकर पाली और सिरोही जिलों की सीमा बनाते हुए जालोर जिले में लूनी नदी में विलीन होती है। लूनी की दोस्तों सहायक नदी नहीं है वो बताना है। ये महिला पर्यवेक्षक 2015 में आया हुआ प्रश्न है।
लूनी नदी की सहायक नदी नहीं है। जोजड़ी, सुकड़ी, गुइया या मेडा, तो मेडा नदी है जो कि लूनी की सहायक नदी नहीं है। अगला प्रश्न है कथन और निम्न में से कथनों में कौन सा सही है वो बताना। शिवगंज सिरोही जवाई नदी के बाएं किनारे स्थित है। एरिनपुरा सिरोही नदी सिरोही में जो कि जवाई नदी के दाएं बाएं किनारे स्थित है। सुमेरपुर पाली जो कि जवाई नदी के दाएं किनारे है। बिलाड़ा जोधपुर लूनी नदी के दाएं किनारे है। कौन सा राइट है आपको बताना है। राइट है कौन सा वो आपको बताना है। इसका राइट आंसर तीन नंबर हो जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों, सोम नदी से जिलों के मध्य सीमा बनाती है। सोम नदी किन जिलों के मध्य सीमा बनाती है वो आपको बताना है। डूंगरपुर और बांसवाड़ा, बांसवाड़ा और उदयपुर, उदयपुर और डूंगरपुर या उदयपुर और बांसवाड़ा। तो ये उदयपुर और डूंगरपुर के मध्य सीमा बनाती है। अगला प्रश्न दोस्तों, राजस्थान में माही नदी निम्न में से किन जिलों की सीमा बनाती है वो आपको बताना है। माही नदी किन जिलों की सीमा बनाती है? डूंगरपुर और बांसवाड़ा की सीमा बनाती है। अगला प्रश्न दोस्तों, ये माही और संबल मत, साबरमती पश्चिमी बनास का अपवाह क्षेत्र है जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर। माही नदी का अपवाह क्षेत्र सर्वाधिक किस राज्य में है वो आपको बताना है। माही नदी का सर्वाधिक जो अपवाह क्षेत्र है वो किस राज्य में है, तो वो सर्वाधिक दोस्तों गुजरात में। माही नदी की कौन सी सहायक नदी उसके बाएं तरफ से मिलती है, तो वो मिलती है अनास नदी। साप और अनास नदियाँ माही के बाईं तरफ से मिलती है और शेष अन्य नदियाँ जो कि दाईं तरफ से मिलती है। माही नदी कौन सी सहायक नदी बांसवाड़ा जिले से निकलती है और बांसवाड़ा जिले में ही माही से मिलती है वो बताना है, तो साप नदी है। अगला प्रश्न दोस्तों, जयसमंद झील कौन सी नदी पर बनी हुई है? ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, बार बार परीक्षा में आता है। तो आयड़ नदी या बनास नदी, आड़स या आयड़ या इसमें जयसमंद झील की बात कर रहे हैं ना। जयसमंद झील में कौन सी पानी किस नदी का आता है? तो दोस्तों गोमती नदी का आता है जयसमंद झील में। जाखम नदी, जाखम नदी कौन से जिले से नहीं बहती वो बताना है, तो बांसवाड़ा से नहीं बहती है। ईरू नदी कौन से जिले से निकलती है? तो ईरू दोस्तों कहाँ से निकलती है आपको राइट आंसर बताना, प्रतापगढ़ से निकलती है। ग्वालियर ग्वालियर शहर किस नदी के किनारे है? गलियाकोट, गलियाकोट कहाँ पर है दोस्तों? तो ये माही नदी के किनारे है।
सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सी नदी के किनारे स्थित है? सीता माता, सीता माता दोस्तों जाखम नदी के किनारे है। सोम कागद परियोजना कौन से जिले में, ये इंपॉर्टेंट है और बार बार परीक्षा में आता। सोम कागदर परियोजना का संबंध किन जिलों से बताना है? तो ये दोस्तों उदयपुर जिले से। अगला दोस्तों हरन नदी किसकी सहायक नदी है? तो हरन नदी दोस्तों अनास नदी की सहायक नदी है। माई की सहायक नदी नहीं है वो बताना। इरू, बैतरक, गोमती, भाद्र। तो राइट आंसर दोस्तों बताना, जल्दी से कमेंट कीजिए। बैतरक नदी जो कि माई की सहायक नहीं है। माई नदी पर स्थित कडाना बाँध बाँध जो कि कौन से जिले में है? कडाना, कडाना डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ या महिसागर? तो दोस्तों कडाना बाँध है दोस्तों महिसागर में स्थित है। गुजरात के महिसागर जिले में दोस्तों कडाना बाँध बना हुआ है। सागर साबरमती नदी को प्रारंभ में किस नाम से जाना जाता था बताइए? तो दोस्तों वाकल नाम से जाना जाता था साबरमती को। साबरमती की सहायक नदी नहीं है। मेसवा, मजाज, मोरेन या वैतरक? तो मोरेन नहीं है। साबरमती की साबरमती नदी की कौन सी सहायक नदी से पाली के जवाई बाँध में पानी आता है? तो वो आता है दोस्तों सही से, सही सुरंग से। अगला प्रश्न दोस्तों, पश्चिमी बनास के बाएँ किनारे स्थित शहर कौन सा है वो बताना है। तो वो है दोस्तों आबू रोड। अगला प्रश्न है, सीपू नदी किसकी सहायक नदी है बताइए भाई। सीपू नदी किसकी सहायक नदी है? तो पश्चिमी बनास की सहायक नदी है। सिरोही से निकलकर पश्चिमी बनास नदी जाकर कहाँ गिरती है, किस अपवाह तंत्र में गिरती है? तो वो कच्छ के रण में गिरती है। लूणी और पश्चिमी बनास दोनों ही कच्छ के रण में गिरती है। कौन सा सम्मिलित नहीं है बताना। बेड़स गोगुंदा की पहाड़ियों से निकलती क्या, गंभीरी जावद पहाड़ियाँ, बाणगंगा बैराट की पहाड़ियाँ या मई नदी खमनोर की पहाड़ियाँ। तो इसमें गलत कौन सा है वो आपको बताना है। तो इसमें मई नदी खमनोर की पहाड़ियों से नहीं निकलती है, मेंद झील से निकलती है। अमरेरू गांव मऊ की पहाड़ियाँ धार जिले मध्य प्रदेश से। मई नदी का किनारा क्या कहलाता है? थली, कांठल, देवल या सपन? तो दोस्तों कांठल कहलाता है। मई नदी में आदिवासी, ये इसे आदिवासियों की गंगा या वागड़ की गंगा, कांठल की गंगा के नाम से जाना जाता है। राजस्थान के दक्षिण की स्वर्ण रेखा नामों से भी मई नदी को जाना जाता है। सुजलाम सुफलाम क्रांति का संबंध किस नदी से है? इम्पोर्टेंट प्रश्न है। और सुजलाम सुफलाम ये जो योजना है वो किस जिलों से संबंधित, ये भी प्रश्न काफ़ी बार आता है, तो इसका राइट आंसर आपको बताना है। सुजलाम सुफलाम दोस्तों ये है किस नदी से संबंधित? माई नदी से संबंधित है दोस्तों।
सफाई के लिए चलाया गया है जो अब कार्यक्रम है सुजलाम सुफलाम, ये दोस्तों ध्यान रखना। और सुजलाम जो परियोजना है वो बाड़मेर में भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा पेयजल के लिए चलाई गई परियोजना है। सुजलाम वो अलग है बाड़मेर के लिए, लेकिन सुजलाम सुफलाम है ये दोस्तों डूंगरपुर बांसवाड़ा के लिए जो माही नदी में जो सफाई के लिए अभियान चलाया गया है। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्न में से कौन सी नदी बांसवाड़ा से नहीं बहती है वो बताना। सेना, माही, नास, सोम। बांसवाड़ा से नहीं बहती वो बताना है, तो सोम नदी बांसवाड़ा से नहीं गुजरती है। माउंट आबू के करीब कौन सी नदी बहती है? लूणी, घग्गर, पश्चिमी बनास या सरस्वती। तो माउंट आबू के करीब दोस्तों पश्चिमी बनास बहती है, सिरोही जिले से निकलती है और कच्छ के रण में गिरती है। तो दोस्तों इसी के साथ आज का सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं। मिलते हैं, अगला जो टॉपिक रहेगा वो रहेगी राजस्थान के प्रमुख जिले, और वो भी अपवाह तंत्र का भाग है। तो थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।